अडी प्रेजेंटिट बाइ डॉक्टर ओर्थो आयरुवेदिक ओईल एन कैपसूल जोडो के दर्थ की बेजोर दवा कोरोना की दूसरी लहर में देश ने क्या-क्या देखा? किसी से चिपा नहीं है अलग अलग राजियों से आई दिल देहलाने वाली तस्वीरों ने ऐसा दर्थ दिया जो शायद कई दश्कों तक मन मस्तिश को परिशान करता रहेगा लेकिन लगता है कि हम अपने अनुभवों से सबक लेने को तयार नहीं है नमस्कार मैं हूद इनेश गौतम और आज हम बात करेंगे कि आस्था जरूरी है या जान कामड यात्रा पर देश की सर्वोच चदलवत की तरफ से उठाएगा इस सवालों की परताल करेंगे और अभी एक दिन पहले ही पूरवोतर के मुख्यमंतरियों से बाचीत करते हुए पीम मोदी ने कहा कि तीसरी लहर अपने आप नहीं आ सकती लेकिन आपकी और हमारी लापरवाही इसे जरूर लेकर आएगी सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार की कामड यात्रा मंजूरी पर नोटिस जारी करते हुए इस बात को और आगे बढ़ा दिया है आपको हरिद्वार का महाकुम भयाद होगा जिसके बाद कोरोना की दूसरी लहर ने कहर बर पाया था और इस बार उत्तरा खंड ने तो कामड यात्रा को रद कर दिया लेकिन उत्तर प्रदेश कुछ अलग तयारियों का दावा कर रहा है क्या है ये पूरा माजरा और क्या चाहता है इन दुस्तान आपको बताएंगे नमस्कार मैं हुदिनेश कौतम लेकिन पहले ये बड़ी ख़बर यूपी में कामड यात्रा की इजाज़त पर सुप्रीम कोर्ट सक्थ सुप्रीम कोर्ट ने स्वता संग्यान लेकर यूपी सरकार को नोटिस भेजा सुप्रीम कोर्ट में 16 जुलाई को मामले पर अगली सुनवाई जस्टिस फालियस्क नरीमन की बेंच ने मामले में स्वता संग्यान लिया मामले को सुव मोटो संग्यान में लेते हुए कोर्ट ने केंद्र और उत्तर प्रदेश को लोग असमंजस में हैं, लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि स्थिती असल में है क्या तीसरी लहर सामने हैं और हम करना क्या चाह रहे हैं और सवाल ये है, आईए अब इस मामले को आगे बढ़ाते हैं अपने महमानों से आपको परिचा की तरफ ले चलो, उससे पहले ज़रा ये जानकारी आपको दे दूँ हमारे साथ जो खास महमान जुडेंगे, उनसे अलग-अलग नजरिये लेने की कोशिश करेंगे क्योंकि आस्था निश्चित रूप से हमारे जीवन का एक अभिन अंग है, लेकिन जीवन है तो वो अंग है आस्था जरूरी या जान, ये समझ लेना पहले बहुत आवश्यक है, आगर जान रही तो फिर जहान भी है इधर देखिए क्या हुआ है अभी तक, ये जो मामला जहां से आगे बढ़ रहा है और आप जानते हैं, सावन के महीने में शेवभक्त अलग-अलग जलाशेयों से, पवित्र जलाशेयों से, नदियों से जल लेकर आते हैं शिवजी पर चठाने के लिए खुटना, कंधा या कमर, चाहे जैसा हो दर्थ, डॉक्टर अर्थो आपको देता है, दर्थ से पूरी आजाती, एक भरपूर सिद्धिकी ये कोई टेंपरिली पेन किलर नहीं, आयुर्वेदे का उश्यजी है कावड यात्रा इस दौरान पूरे चरम पर होती है, कावड ये निकलते हैं और पूरी आस्था के साथ जाकर जल लेकर भगवान पर चढ़ाने जाते हैं लेकिन क्योंकि कोविड का समय चल रहा है, कावड यात्रा पर उत्राखंड सरकार ने बेन लगा दिया उत्रप्रदेश सरकार ने यात्रा की इजाज़त दी, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसे सूओ मोटो संग्यान में लेते हुए कहा कि केंद्र और उत्रप्रदेश दोनों ही बताएं कि क्यों ये फैसला लिया जा रहा है, कोविड काल में क्यों जरूरी है, कावड यात्रा कराना, क्योंकि भीड के जुटान तो होगे ही, भीड के जुटान दोनों ही जगों पर होंगे, जलाशेयों पर भी, और वहां जहां भगवान शेव के मंदिर होंगे क्या आप बाकी राज खुद सबक लेंगे या असल में यहां तो कई बार आपको ये भी देखना पड़ता है कि पॉपुलर सेंटिमेंट क्या है क्या पॉपुलर सेंटिमेंट के चलते कई जगों पर ऐसी रवायतों को चलने दिया जाएगा भले ही लोगों की जान पर बनाए ये एक बड़ा सवाल है अब ज़रा देखिए कामड यात्रा पर सुप्रीम संग्यान लिया गया है सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है जल्दी से वो दिखा देता हूँ चलता हूँ अपने महमाने के पास लगाई है तो फिर यूपी सरकार ने कामड यात्रा को कैसे मनजूरी दिया है 16 जुलाई को जस्टिस आरिस ननीमन की बेंच इस पर सुनवाई करने वाली है अब जबकि यह होने वाला है इस पर सुनवाई होने वाली है केंद्र और उत्तर प्रदेश को इसको लेकर जवाब देना है उस समय अब ज़रा देख लें कि दोनों ही राज्यों का इस मसले पर मसला एक ही है, कामड यात्रा एक राज्य कह रहा है, नहीं होने देंगे लोगों की जान ज्यादा कीमती है, आस्था से ज्यादा लोगों को मरने नहीं दिया जा सकता दूसरा राज्य अगर इसे इजाज़त दे रहा है तो क्या डिफरेंस ए उपीनियन में जरा वो देख लीजे कोरणा नियमों के साथ यात्रा जारी रखी जाएगी ये योगी आदितिनात कह रहे हैं तो धर धामी साब क्या कह रहे हैं उत्राखंड के नए सीम वो कह रहे हैं लोगों की जान को खत्रे में नहीं डाला जा सकता यहां कहा जा रहा है कोवीड नेगेटिव रिपोर्ट पर ही यात्रा की इजाज़त देने पर भी विचार हो रहा है उधर तीसरी रहर रोकने के लिए यात्रा रद करना ही जरूरी है मतलब वैक्सिनेशन की आर्टी पीसी आर की रिपोर्ट के बावजूद हम जारी नहीं रख सकते भारतिय जनरता पार्टी की सरकारें दो राज एक मसला अलग अलग नजरिया और इसलिए शायद कहा गया है कि पीपल आर परप्लेक्स्ट मेरे साथ जो खास महमान जुड़ रहे हैं पहले उनसे परिचा करा देता हूँ डॉक्टर सौमित रावद बहुत बड़ा नाम चिकित साकिक शेत्र के पद्म अवाल्डी सर गंगराम हॉस्पिटल से हमारे साथ जुड़ रहे हैं बहुत सौगत है आपका डॉक्टर रवी गोट से हमारे साथ जुड़ रहे हैं अपने नजरिये खास तोर से उनका अलग नजरिया आपको निश्चित रूप से भाता है आज एक बार फिर वो उस नजरिया के साथ जुड़ेंगे युनाइटे स्टेट्स ने क्या देखा है संदर में जो सबक हम ले सकते हैं उनसे हम समझेंगे शलब मनित्रिपाठी पत्रकार रहे और अब राजनेता हैं हमारे साथ प्रवक्ता की हैसियत से भारतिय जन्ता पार्टी के जोईन कर रहे हैं राजकुमार भार्टी साब भी ये भी एक संयोग है कि वो भी लेखन में पत्रकारिये कामों में दिल्चस्पी रखते रहें और वो समाजवादी पार्टी के तरफ से हमारे साथ जुड़ रहे हैं आप दोनों का बहुत स्वागत है स्वामी दीपांकर हमारे साथ कुछ देर में जुड़ेंगे जिनके साथ हम चर्चा करके समझेंगे कि धर्म इस मामले में क्या कहता है जब आस्था और जीवन दोनों की तरफ हमको देखना होता है तो हमारे लिए निर्देश क्या है और डॉक्टर दीपांकर बोस ये दो दीपांकर हमारे साथ होंगे आज शाम जहां ना समझी है वहाँ के अंधेरों को दूर करने के लिए दो दीपांकर उजाले के साथ हमारे साथ जॉक्टर दीपांकर बोस युनाइटिट किंडम से लाइव हमारे साथ खासतोर से जहां डबल वैक्सिनेशन के बावजूद केसिस बढ़ रहे हैं वहाँ से क्या सबख हम ले सकते हैं लेकिन सबसे पहले में जानना चाहता हूं शलप मणी त्रिपाटी साथ मसला एक नजरिये दो पीपल आर परप्लेक्सट जो लोग उत्तर प्रदेश को लेके इसको सवाल खड़े कर रहे हैं, मैं एक आखला प्रस्तुत करना चाहूंगा पिछले 24 घंटों के दौरान उत्तर प्रदेश जो की 25 क्रोड की आबादी वाला राज्य हैं, हमारे हैं कोविड पॉजिटिव केसे 69 था है, 59 था है और हमसे जहां आधी आबादी के राज्ये हैं, छोटे राज्ये हैं, तमाम सारे, जैसे महरास्टरा है, केरला है, आंध्रा है, वहाँ पर हजारों की संख्या में केसे जा रहे हैं. हमारे उत्तर प्रदेश में आम दिन चर्या पूरी तोर पर शुरू हो चुकी है, मुख्यमंत्री जी जनता दर्शन कर रहे हैं, बाजार खुल रहे हैं, तमाम जो दिन चर्या कार हैं, वहाँ भी चल रहे हैं, 2020 में कामण यात्रा नहीं हो पाई थी, क्योंकि ऐसे परिस्तिया नहीं थी, लेकि इस बार जितना हमने आगलन किया और हम जितना अपने काम को लेकर प्रवंदन को लेकर आश्वस्त हैं, कि हमने पूरी तोर पे बहतर व्योस्ता दी है, तो इस शर्थ के साथ कि जितनी गाइडलाइन्स होगी, जितने कोविट के प्रोटोकॉल होंगे, उस इस तरह की तुलना हम क्यों करने लगते हैं, मारास्ट की पापुलेशन और यूपी की पापुलेशन देखने लगते हैं? तक पहुचाने का हमने किया, तो आज सबसे बड़ी आबादी, सबसे ज़्यादा माइग्रेंट, सबसे ज़्यादा चुनोतिया, उसके बावजूद हमने बेतर प्रबंदन से उत्तर प्रदेश में कोविट को काबू किया है, और एक बात और, जब तमाम राज्यों में हमारे ओविसर्स खुले रहे, उसके बावजूद हम आकड़ा 24 घंटे में 69 केस पर लेके आए, 42 जिलों में कोई केस नहीं है, हम तो तुलनात्मक रूप से बताएंगे, हमने अच्छा काम किया, हम कॉन्फिडेंट हैं, इसलिए हम आगे बड़ रहे हैं, राजकुमार मनी जी से बहुत विनमर्ता के साथ ये निविदन करना चाहूंगा, कि जो बात हैं आप हमें और टीवी नाइन भारत वरस को और देश की जनता को समझाना चाह रहे हैं, वो उत्तराकंड की सरकार को समझा हैं, और मानी मोदी जी को इसमें अस्तक छेप करना चाहिए, हम दो दोनों प्रदेशों को कोरोणा का खतरा है, और न twee ह और पूरे देश में पर पाया है एंज दोनों की इस्तिति समान है, कोई असमान ता नहीं है, कोई भीनता नहीए, कुछ भी कहते रहें सलम मनी को तरक कर रहा है आप एक सगंड राजकुमार भाटी जवाब दे लूँ मैं इस पर ने दिखें मैं उत्राखन के बारे मैं इतना बताना चाहूँगा कि वहाँ पर एक जगह से हरिद्वार से गंगा जल लेकर और उसके बाद लोग कामण यात्रा के लिए आगे बढ़ते हैं उत्तर प्रदेश में फोई एक जगह नहीं है गंगा जी बहुत से इलाकों से निकलती है जैसे मैं उधारन के तौर पर बताओं तो काशी से 25-30 किलोमेंटर की दूरी पर एक जगह है चौबेपूर लोग वहा बहुत सब्सक्राइब त्रवच क בחbor किमिया जाएं आफ साथे साथ कहीं से इसमें इसको लेकर कूरा एक कीना ध्रान की तुलना नहीं है हम सिर्फ इतना कहने हैं कि हमारा प्रबंधन बेटर है हम उस प्रबंधन को लेकर कॉन्फिडेंट है वरना 2017 से पहले बिनावाड पार्टी जी अब जब सुप्रीम कोर्ट में इसके पहले भी बहुत सारे मस्तलों को लेकर उस्तर प्रदेश से लोग गए हैं हमने जब यहां पोस्टर चिपकाए थे अपराधियों के अतंकवाधियों के तब भी लोग सुप्रीम कोर्ट गया है लोग नहीं गये हैं सुप्रीम कोर्ट लिया है आप कहरें जवाब देंगे मतलब आप अपना फैसला नहीं बदलेंगे इसस अंदर में आप जो अपनी जड़ गया है धर्मा किया उनके पास हम जाएंगे लेकिन पहले मैं डॉक्टर के पास जाना चाहता हूँ जरा इस पर एक साइंटिफिक ओपीनियन भी ले लूँ मसलन डॉक्टर सौमित्र रावत उन राज्य की परिस्थितियां अलग हैं एक ये भी कहा गया कि देखिए आप बात कीजे उन स्टेट्स की जहां पॉपलेशन उत्तर प्रदेश के हिसाब से आप देखिए वहां की कंपरिजन कर लीजे उसके सवाल के जवाब में भी आपने देखा कि आपका नजरिया ये दूसरा हो सकता है हम तो कंपरिटिफ देखेंगे सर कोरोना को समझ पाए ह हैं क्या हम इतना जहिलने के बाद भी असल में सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट क्या है कि अभी सेकंड वेव पूरी तरह से खतम नहीं हुई है और जैसा कि आपने देखा था कि सेकंड वेव के पीक में सारे चार लाग केसिस थे हमारे और धीरे धीरे आप देख रहे हैं केसिस कम हो रहे हैं लेकिन केसिस जो हैं एक बार चालिस हजार केसिस जब कंट्री में पहुंचे हैं पिछले दो वीक से वो कम नहीं हो रहे हैं दिनेश जी आप देख रहे हैं पिछले दो हफते से जो टोटल नंबर ऑफ केसिस हैं वो तीस चालिस हजार के करीबी हैं वो ग इतना कंधा या कमर, चाहे जैसा हो दर्द, डॉक्टर अर्थो आपको देता है, दर्द से पूरी आजाती, एक भरपूर सिद्द्गी, ये कोई टेंपरिली पेन किलर नहीं, आयुर्वेदे का उशुजी है। कि मसूरी में क्या हुआ है, शिमला में क्या हुआ है, पूरे हिमाचल प्रदेश में क्या हुआ है, उन्होंने पूरा एंफिसाइस किया है, कि COVID-appropriate behavior हमें रखना ही है, उसमें कोई दो राइ नहीं हैं। और जो थर्ड वेव का है, थर्ड वेव आईगी, वेदर थर्ड वेव फ्लैट होती है या सेकंड वेव से ज़्यादा होती है कराब, वो हमारे उपर डिपेंड करेगा. मैं तो आपसे ये समझना चाह रहा था, कि प्रोटोकॉल को फॉलो करके, जहां पर बहुत ज्यादा भीड जुटने का अनुमान है, मसलन अगर कावडिये जाएंगे, बहुत बड़ी भीड जुटेगी, वहाँ भी जहां से जल लेना है, वहाँ भी जल चड़ाना है, अब जै कई बार मास्क पहन लो, मास्क उतार दो, वैक्सीन लग गई है, अब कुछ नहीं होगा, नहीं नहीं, अब तीसरी डोज लगानी पड़ेगी, ये सब देशों में चल रहा है, प्रॉसेस हैं? तो तीसरी लहर तो हमारे यहां नहीं आएगी, भारत में भी नहीं आएगी, कावड यात्रा ने, ये कोविड ने मेरी मेनी नानी याद करा दी, मैं जब दूसरी कक्षा में था, तो मेरी नानी कावड यात्रा पे गई थी, और वहाँ से हरदवार से गंगाजल लेके आए हमारे देहात में शिव मंदिर में चड़ाने को, मैं बंबई में उनके साथ था, छोटे देहात में जा रहे थे, तो मैं कहां ये पानी उठाएंगे इतना कूली दो रुपया मांग रहा था, इसलिए मैं पूरा गंगाजल वो छोटे से देहात के पौंदों को डाल दिया, लेकिन नानी गुस्सा नहीं हूँ, उसनी का क्या भगवान की लीला है, मेरे हातों से इन छोटो देहात के पेडों के लिए गंगाजल मंगवाया, तो ये जो भी आप कोई कावम या कोई सामप्रदाय से जो आप से आप इत्तेफाक रखते हो, जो मालिक है उसको सब खबर ह जनरली में लोगों के साथ बात करता हूँ, आज मैं सरकार या कोट का समर्थन करूंगा, अभी ये समय नहीं है, ये साल क्योंकि हमारे जो वैक्सिन है, वो सीरियस डिसीज के अगेंस बहुत अच्छे चलते हैं, लेकिन मामूली डिसीज हो सकता है, 35% चांस है डेल्टा के वज़े से, तो अभी भी वैक्सिनेटेड लोगों में भी कोविड हो सकता है, इसलिए मैं सरकार का समर्थन करता हूँ, बहुत बड़ी बात कही है आपने, नजरिये का फर्क है, देखो तो हर जगए इश्वर है और उन पेडों को भी जल्दे दिया गया, लेकिन ये हर किस को बता पाना संभव है क्या, जहां पॉपुलर सेंटिमेंट पर वोट्स मिलते हो, डेमोक्रिसी चलती हो, वहां पर ये समझा पाना असान है क्या, सौमी दीपांकर, आप तो धर्मग्य है, मैं समझा चाहता हूँ कि क्या कहते हैं, शास्त्र संकट के समय में, जब कोई बड साधना का, तो इसको निसंदे बचा कर रखना है, और दूसरी लहर के कहर से भारत अवगत है, भारत में बहुत और बहुत सारे हादसे देख लिए, मगर मैं उसके साथ ये भी कहूँगा, कि जब आध्यात्म और साइंस की आप बात करते हैं, तो मेरा इस बात को लेकर अध्यात्म में मात इतना सा अंतर है, कि धरम मान कर चलता है और आध्यात्म चल और विज्ञान चल कर मानता, तो मैं निसंदे बरतमान प्रस्तितों को देखते हुए समूची इंदुस्तान का, भारत वर्ष का सनातनी हरे एक, उससे अवगत है खत्रे से, और हर चीज को बह नहीं है, चेतन है, आज की प्रस्तितियों को देखते हुए विचार किया जा रहा है, कल की प्रस्तितियों को देखकर हो सकता है, जैसा सुप्रीम कोट कहेगा, वैसा पालन किया जाए, ऐसा प्लोग नहीं है कि जो आपने कह दिया, हम लोग वही करेंगे, नहीं नहीं वो ठ करता कैसे कह सकते हैं यह पुस परिपेक्ष में किस संदर्व में कहा गया कि वो कह रहे हैं कि इसको इजाज़त दी जाएगी और आगे की प्रस्तितियों को देखते हुए रहे पिचले साल देखते हैं जड़ता के या चेतनता की निसंदे चेतनता है वो भी पेसिक मुझे एक में बहुत महीन सवाल आप से कर रहा हूं कि करना नहीं चाहिए मगर कर इस ले रहा हूं क्योंकि कभी-कभी जवाब जो लगते हैं वो कुतर्क प्रतीत होते हैं आप जण और चेतनता की बात को लेते किस संदर्व में हैं ये महतबपूर है रसलीन के दो शदते के जैसी द्रिश्टी वैसी स्रिश्टी देखने का नजरि लेकिन डॉक्टर दीपांकर मैं आपके पास आ रहा हूं दिपांकर जी आपके ही नाम के डॉक्टर दीपांकर भी हमारे साथ जुन्हें हुए हैं यूके से दो डोस देने वालों की संख्या 50 फीज़दी से ज्यादा होने के बावजूद ब्रेक्ट्रू इंफेक्शन्स त है नेली 70% लोगों को दो डोस मिल चुका है इसके बावजूद यूके में कल के तारिक में 36,000 न्यू केसे की उपलब्दी हुई है कोविट की इतने केसे तो इंडिया में भी मेरे क्याल से गिन रहे हैं पर इसके साथ हमारे कंट्री में हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये ड मानना है वो इस बेसिस पर है कि इतने इंफेक्शन होने के बावजूद बहुत कम हो रही है डेथ रेट बहुत कम है कल के तारिक में 50 लोगों की मित्यू हुई है उसके पिछले दिन पांच लोगों की हुई थी हॉस्पिटलाइजेशन बहुत कम है 98% लोग जिनको पास यह मंदब economy को open कर रहे हैं यह regulation को खोल रहे हैं अब यह आपने देखा होगा euro football में इतने सारे 60,000 लोग आये थे विंबिल्डन में इतने सारे लोग आये थे कोविट की rates बढ़ रहे हैं हमारा third wave चालू है पर लोगों को यह मानना है कि यह death rate में ट्रांसफर नहीं होएंगे hospitalization नहीं होएंगे hospitalization में बढ़ रहे हैं हमारे hospital में जितने भी patients hospital में आये हैं उनको उनके पास vaccine नहीं है maximum लोगों ने vaccination मतलब नहीं लिया हुआ है जहां पर doctors ने कहा है कि तीसरी dose दो हमको दोसेज के बाग बावजूद हमको infection हो रहा है हम आगे लोगों को treat नहीं कर पाएंगे इसकोर मैं आपका नजरिया लूँगा से धार्तनाथ ने कहा कामण यात्रा के लिए जरूरी guideline जारी की जाएगी विपक्ष ने कहा जनता के सुरक्षा में कोई चूक ना करे सरकार सुनिये कोई भी आया है इसको नोटिस का जवाब देगी और जिस जवाब है उसके अंदर जो भी राजसरकार चीजें सोच रही है उसके अधार पर जवाब बना के उनके सुप्रीम कोट के बीच में रखेंगे मगर मुक्वंती दी कह चुके हैं एक सीमित दारे में कावड यात्रा होईगी और उस सीमित दारे के अंदर प्रोटोकॉल्स का को का फॉलो करा जाएगा और साथी साथ सोचल डिस्टिंग्स ओं मास्को आर्टी पीसिया यह सब चीजों को उसके अंदर रखा जाएगा राज के नागरिक की सुरच्चा और स्वास्थ की जिम्मेदारी सरकार की होती है राज सरकार यह अनिवारी करें कि किसी भी नागरिक के स्वास्थ में और स्वरच्चा में किसी तरह की भी चूक ना हो पाई ये दोनों चीज़े आपने देख ली विपक्ष पहले से ये कह रहा है कि जनता की जान से खिलवार नहीं होना चाहिए सरकार कह रही है हमने पूरी तयारी किये प्रोटोकॉल का ध्यान रखा जाएगा और सुप्रीम कोट को भी बता देंगे इस पर मैं आऊँगा लेकिन आईए एक और बात बता दूँ आपको कोरोना से दूरी या कावड यात्रा जरूरी असल में आप देखिए यहाँ पर आप जब वेस्टर्न कंट्रीज के बारे में देखते हैं कि डबल डोसेज के बावजूद वैक्सिनेशन के वहां ब्रेक्ट्रू इंफेक्शन हो रहे हैं यह बात दीगर है कि डबल डोसेज के बाद वहां 35% काकडा जैसा डॉक्टर गोट से कह रहे हैं कि 35% लोग बीमार होते हैं और मॉर्टेलिटी बहुत कम है लेकिन हिंदुस्तान जैसे पॉपुलस कंट्री में अगर आप परसेंटेज वाइस देखेंगे तो शायद आपको वैसा दिखाई दे लेकिन अगर आप नंबर पर से देखेंगे तो ये भी बड़ा दिखाई देगा ये बात ध्यान में और पूर सिद्धिकी ये कोई टेंपरिली पेन किलर नहीं आयुर्वेदे कोशजी है इसके संदर में आप सब जानते हैं लेकिन फिर भी अगर जिनके लिए ये जानकारिये में उनके लिए दोरादू सावन के महीने में ये रवायत है हिंदूों की आस्था का तकाजा है पर जागें भी हैं हरिद्वार, काशी, सुल्तान गंज, यहां से भी जल भरा जाता है जिन स्थानों से गंगा जल लाए जाता है वहां लाकों की भीड होती है अब वहां भी भीड जुटेगी और गंगा जल लेने के बाद कावणियों का समूह अपने स्थानीय मंदिर पह पहुचते हैं वो लोग तो खासतोर से क्योंकि वो इतनी दूर से जल लेकर पहुचे हुए होते हैं उनके अंदर और भी यह भाव होता है कि हम जल्दी से जल्दी जल चढ़ा ले और इस मामले में क्योंकि सब लोग एक साथ वही सोच रहे होते हैं कई बार भीड का जुट बनती है वो तो खर हर साल का मामला और उससे निपट लेती है जरकार लेकिन चिंता इस बार कोविट के चलते ज्यादा है कावड यात्रा के दौरान अनुशासन हींता देखने को मिलती है उस या अनुशासन हींता प्रोटोकॉल आपने कर दिया लोगों को समझा भी दिया लोगों उसे अपील कर ली, RTPCR भी देख लिया, लेकिन इतनी सारी भीड को कंट्रोल करते हुए, ये सब क्या सुनिश्चित किया जा सकता है, ये एक सवाल है, और UP उत्राखंड से कोरोना अपडेट क्या है, वो भी ज़रा इस समय देख लेना चाहिए, कोरोना पूरी तरह ग में दस की मौत हो चुकी है, अब तक 22,704 मौते हो चुकी है, उत्तर प्रदेश में और UP 151 मौते रिश्टर की जा चुकी है, एक्टिव केस 1489 हैं उत्तर प्रदेश में और UP 153 मौते 890, अब ये एक्टिव केसे 24 गंटे के अंदर सामने आए, मरीज और मौतों का आकडा, य इसरी एक बड़ी लहर काका अंदेशा सामने है। हरिद्वार कुम्भ से कई गुना ज्यादा फैल गया था कोरोना और ये कहा जा रहा है कि फाइव टाइम्स बिगर इवेंट हो सकता है कावड यात्रा सूपर स्प्रेडर होने के हिसाब से। कुम्भ से अगर कोरोना फैला था वहां से जाने वाली लोगों ने कोरोना फैला है था तो पांच गुना ज्यादा ये बढ़ सकता है कावड की वज़े से। जरा देखिए उत्राखंड में कोरोना केसिस का क्या हुआ था एक से तेरा फरवरी 586 केस चौदा से 28 फरवरी 172 केस एक से 15 मार्च 247 केस और 16 से 31 मार्च 2480 केस के बाद देखिए एक से 15 अपरेल 15,333 केस और ये जब मैं बता रहा हूँ आपको हरिद्वार कुम्भ की तरीके से आप सरकार चला रहे हैं तो सारी स्थितियों को देखकर ही कर रहे होंगे लेकिन ये प्रिष्ट भूमी आपको फिर भी सशंकित करती है क्या आप लोग तमाम ख्याल रख रहे होंगे बेशक करोना पीक पर था उसमें बहुत सारे जो चीजे थी उन पर हमने भी उनको प्रतिवंदित किया था हमने भी रोक लगाई थी कावण यात्रा पिछली बार नहीं हो पाई थी आपको जानकारी है लेकिन अब देखिए बहुत सी चीजे सामान में हुई है उत्तर प्रदेश मे मैंने कहा ना कि उत्तर प्रदेश में मुक्रमनती जी ने जनता दर्शन करना शुरू कर दिया है जनता पहुंच रही है रोज मर्रा के जिन्दगी चल्दी शुरू हो गई है और उत्तर प्रदेश में लॉगडाउन तो कभी नहीं था हमने आंशिक करोना करफिय लगाया हम पते हना तक बात देखिये एक चुनोती है उस चुनोती को लेकर हमने अपनी टैरिया की है तेक वहि सवाल में वह उखता है एक तरफ पताःत किसान आंधोरां हो रहा है उसको लेकर कोई सवाल ने उठात है और जिस कोविर अपने पीक पर था उस में तथा lessons a Muller उस व्ध बात को लेकर आश्वस्त है कि अगर हमें मानी सुप्रीम कोर्ट में क्योंकि मामला गया है वहां से इजादत मिली तो हम पूरी तौर पर नियंतरित करके बहुत सकुषल तरीके से बहुत छोटे-चोटे दायरे में लोगों को कोविड प्रोटोकॉल के साथ पूरा करते हुए इस यात्रा का सकुषल संपन कराएंगे चीक है और इसके लिए ये भी कहा जा रहा है कि उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री ने कावण संग्हों से बात की है उनके निर्देश दिये हैं और उनके साथ लगातार बात हो रही है लेकिन राजकुमार भाटी जी कौन करेगा किसानों के मामले में यह सवाल तब भी उठा था जब कुम का हवाला दिया जा रहा था क्यों किसान अंदोनन वालों को समझाईए वो सवाल क्यों नहीं उठता देखिए पहली बात तो जो अभी इस जो विशे है उसके में दोवा के बोल दूं कि आपने जो आंकडे दिये जो बताया तो डॉक्टरों ने भी हमारे बीच में जो बाते गई उसका लब बलवा भी है उसका निशकर्स ही है कि का औराना का जो संकट है वो खतम नहीं हुआ कोरोना की जो खत्रा है वो कम नहीं हुआ अभी है बर करा है अब शलममनी तिरपाठी जी इतने कॉन्फिडेंस के साथ कह रहे हैं कर वो कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करके और लोगों को सुरक्षित करके उनकी जिम्मेदारी लेती है उनकी सरकार उत्तरपरदे सरकारी जि अब दूसरी बात अगर किसान आंदूलन चल रहा है तो उसके लिए तो माननी मोदी जी और केंद्र सरकार जिम्मेदार है अगर मोदी जी चाह है तो एक गंडे में किसान आंदूलनों को समात कर सकते हैं अगर सरकार को इतनी चिंता है अपने नागरिकों की तो नागरिकों के मागों की चंता करें उनकी समस्चाओं की भी चिंता करें उन्होंने तबलीगी जमात का हवाला दिया ये भी कहा और शुरुआत में भी उन्होंने कह दिया था आपको याद होगा वो कह रहे थे पोस्टर्स लगाये थे उसको लेकर भी चले गए थे कहीं ऐसा तो नहीं है कारशिवा के दोरान समाजवादी पաर्टी का रूख उनको याद तो नहीं है को कि तो नहीं देख रहे हैं कि हिंदू विरोधी मानसिक्ता के चलते ये बात कही जा रही है वो πुछ भी कहने दिने जिए भार्धी जिंदा पार्टी के तो लोगों को कोई की आदा तयान अरगल बाते करना और आप तो एंकर हैं तीक है शलब जी कुछ कहना चाह रहे हैं शलब जी राजकुमार भार्टी की बहुत सम्मानित रखती है मैं तो सिर्फ इतना कहूँगा कि कोविट को लेकर इनकी चिंता की मैं सराहना करता हूं लेकिन यहीं सोचता वेक्सिन बन रहे थी जिसकी देश और दुनिया में तारीफ हो रहे थी तो समाजवादी पार्टी के मुख्या कहते हैं तो कैसे मानने कि आप कोविट को लेके गंभी रहे हैं और आप राग्जीती नहीं कर रहे हैं बताए और यह भी कहते हैं वह जब भरोसा नहीं होता ज खाली बजाने से कोरोना भाग जाएगा तब आपने इतराज क्यों नहीं किया जब आपके जो कही और चला जाएगा लोगों के एक जुट करने के लिए कोशिच होई की उस पर कई बार बात हो चुगी है राजकुमार भाटी जी मैं आगे चलता हूँ मैं आपके पास दोब कोरोना का डेल्टा वेरियंट एंटी बाडी को दे रहा है चक्मा और इसलिए दो कवच पहनने के बाद भी लोग हो रहे हैं बीमार हलाकि ये बीमारी कितनी गंभीर होगी इसको लेकर विशेशक ये कह रहा है कि जिनको दोनों टीके लग चुके हैं उनमें गंभीर बीमार से ज्यादा नए केसिस वहां देखने को मिले अगला दिखाईए जल्दी से ये अगर युनाइटेट के किंग्डन में आपको देखने को मिल रहा है स्पेन में देखिए 45 परसेंट को दोनों और 69 परसेंट आबादी को एक डोज यहां लग चुकी है स्पेन की बात कर रहा ह और यहां हर एक लाक शिवाओं में से 911 की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है और अगर ऐसे में अमारिका देख लीजे जहां से रवी गोट से अभी है उनके पास मैं फिर से चलूँगा इसको समंझे के लिए 49 परसेंट को दोनों डोज 37 परसेंट आबादी को एक डोज लग चुकी है अमेरिका में और वहाँ पर भी इस तरीके के इन्फेक्शन देखने को मिल रहा है पिछले हफ़ते हर दिन ऑसतन 19 हजार नए केसेज देखने को मिले हैं भारत में क्या हुरा जल्दी से वो दिखाईए जुलाई में जुलाई 11 तक वैक्सिनेटेट डेशों में कोर भी लें तो 37 में 5 जोड़ दीजे और अपनी आबादी देख लीजे अब भी ऑसतन 40,000 से अधिक मामले रोज आ रहे हैं अब अगर ये है स्थिती हमारी हमने देख लिया क्या स्थिती है विदेशों में जहां दोनों डोसेज लगी है ज्यादतर पॉपुलेशन को और हमारे इलाकों और बाजारों में बढ़ती होई भीड चिंता का विशा है प्रधान मंत्री अपनी चिंता दिखा चुके हैं भीड भाड वाली जगहों पर सक्थ सक्थ नियम लागू किया जाए टेस्ट ट्रैक ट्रीट टीका करण को कोरोना के नियमों का पालन करने पर ध्यान दि हमारे यहां तीसरी लेर नहीं आएगी नैसर गी कृतिया से जो हमको इम्मुनिटी मिली है दो डोस वैक्सिन के लगए उपरां सरी हमारे यहां मतलब यूएस या इंडिया दो देखो यह जो एक इशारा है आफात नागानी का किसी जगह से परिंदों का आचानक कूछ कर ज लोग में हो रहे है जो डेल्टा के खिलाफ फाइजर 88 फीसद चलती है इसका मतलब जो डोस लोग है उन लोगों में भी सौ मैंसे 12 केस निकल आएंगे तो केसे आएंगे केसे गिंती करना छोड़ दो केसे अभी केसे बढ़ेंगे यूके के एक लाग तक जाएंगे लेकिन लोग अस्पताल नहीं जाएंगे हमको क्या फरक पड़ता है अगर वह अस्पताल हमारे यहां भी केसे बंद करना छोड़ तो वहां 50-60% को डबल दोस हो चुका है सर अने डबल देखो अगर डबल डोस होने के बाद भी आप डेल्टा के संपर्त में आते हो तो उसका प्रक कोशियस होना है हमें और आस्ता का मामला है लेकिन साइंटिफिक बेसिस भी हमें देखना है कि अभी सेकंड जो वेव है पूरी तरह खतम नहीं हुई है 38,000 केसिज आए हैं हमारे कल तो आप चाहें इसको सिंबॉलिक कर सकते हैं कि हर गाउं से एक दो चार पांच लोग चले जाएं लेकिन वही आपने बोला है कि हमें भीड नहीं होने देना है हमें मास गैदरिंग नहीं होने देना है जहां मास गैदरिंग हुई वहां कोविड एप्रोप्रियेट अगर प्रोटोकॉल नहीं होगा तो जैसे हमारा सेकंड वेव आई और उस समय सारे चार लाग केसे सड़नी दो चार हफते में हो गए और हम लोगों ने देखिया हम लोगों की मेमरी इतनी शौट होती है जब सेकंड वेव पीक पे थी भयंकर ऑक्सीजन क्राइसिस थी मेडिसिंस नहीं मिल रही थी हॉस्पिटल बैड नहीं थे आई सीउ बैड नहीं थे हमें ये सब को बड़ी गंबीरता से देखना है और ग और यह जो आप कहने हैं कि हमको बहुत कौशियास होने की जरूते इसकी पीछे वजय क्या है तीसी लहर के आशंका के बीच केरल से बड़ी खबर आ रहे है वो बता दू मैं आपको भारत की पहली कोरोना मारीज दोबारा कोरोना पॉजिटिव हुई है नोईडा चाइल्ड हम यह तर्क सुनते हैं और कुछ लोग तो बड़ा सीना तान करके बोलते हैं अरे तीसरी लहर आने से पहले हम एंजोई करना चाहते हैं यह बात लोगों को समझाना जरूरी है कि तीसरी लहर अपने आप नहीं आएगी कभी कभी लोग सवाल को तेक तीसरी लहर के क्या तैहरी की है तीसरी लहर के लिए आप क्या करेंगे आज सवाल यह होना चाहिए हमारे मन में कि तीसरी लहर को आने से कैसे रोकना है हमारे प्रोटोकॉल को चुस्ति से कैसे अमल करना है देखो अभी मुझे हैरानी तो यह है कि जैसा गवर्मेंट चल रहा है रस्ते में केले का छिलका देखते हैं और कहते हैं साल आज फिर गिरना पड़ेगा अगले साल कैंसल हुआ क्या 2022 में भी कैंसल करोगे मैं जल्दी से जल्दी अगर भीड हो रही है ना वहाँ पे वैन में बैटके वैक्सिनेशन ही तो हमारे आप देखिए ना अगल आबादी ऐसी जिसको दोनों डोसेज मिली हो 5 परसेंट भी नहीं पहुंच लेकिन डॉक्टर दिपांकर के पास मैं जाना चाहता हूं दॉक्टर दिपांकर हमने ये देखा था कि जब ये वेव साई यूके जैसी कंट्री को यूएस जैसी कंट्री को हमने क्रंबल हो कि कॉरोना कभी जाएगी नहीं इस दुनिया से हर इंसान इंटायर पॉपुलेशन वर्ड का उनको कॉरोना टच करेगी आइधर एज डिजीज मनलब बिमारी की तरफ से या तो वैक्सिनेशन लेके उनकी इम्मिनुटी की तरफ से तो हम कभी अगर एज्यूम करें कि ये एक स साल दो साल के बाद करोना भाग जाएगी हम इनको जीत देंगे इसको भूल जाएए करोना कभी नहीं जाएगी ये नजला जुकाम की तरह रह जाएगी बॉडी के अंदर अगर ये इम्मिनिटी लोगों को हो जाती है एक बार बिमारी के बाद दुबारा फिर से हो सकती है पर बिमारी की इंटेंसिटी कम होएगी आफ्टर इम्मिनिटी तो अगर हम चाते हैं कि हम सारे लोग घर के अंदर बैटके ही बंद रहें सारी जिंदगी भर वो भी एक सोलूशन है पर ये भी नहीं चाहिए कि आज छुटी मिली है जैसे हमारे 19 तारीक को हमारे यहां पे खुलेगी सारे नाइट लब्स पैक्ट होके अगर सब लोग वहां पे नाचना शुरू कर देंगे तो फिर ये मतलब उश्रिंग खलाता प्याल जाएगा डर यही है कि अगर आत्मानुशासन हो सरकार को कहना ना पड़े सरकार को यहां इस तक के लिए तो कहना पड़ता है कि सीट बेल्ट लगा लो वहां पे खड़ा हुआ पुलिस वाला बताता है हेलमेट लगा लो आपकी जान के लिए उनको बताना पड़ता है और उसमें भी दिपंकर जी आपसे स्रीमित हो पाई, गला भी फसरा है, आपको धनिवाद करता हूँ सबी मैं मानू को. पाई